Hello friends, I am Jayashree Zawar and you are watching Zawars Classroom. Class fifth के इस वीडियो सेशन में आप सभी का स्वागत है। मेरे प्रीवियस वीडियोस में हमने हमारा third lesson addition and subtraction already शुरू कर दिया है और उसके problem set ट्वेल्व तक पूरे सॉल्व कर लिए हैं, जिसमें हमने एडिशन और subtraction ये सीख लिया है। तो आज हम शुरू करने वाले हैं हमारा problem set thirteen, जिसमें एडिशन और subtraction के मिक्स्ड सम्स हमको सॉल्व करने हैं। प्रॉब्लम सेट शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो अब शुरू करते हैं हमारा problem set thirteen. मैं क्वेश्चन पढ़ती हूँ, आपको क्वेश्चन स्क्रीन पर दिख रहा है, आप भी स्क्रीन पर देखकर साथ साथ में पढ़िए। आपके बुक ओपन रखिए और आपकी नोटबुक भी ओपन रखिए ताकि आपको कुछ नोट करना हो तो आप तुरंत नोट कर सको। तो आइए शुरू करते हैं problem set thirteen. The forest department planted twenty three thousand seventy eight trees of khair, nineteen thousand four hundred seventy-six of Behda, besides trees of several other kinds. If the department planted fifty thousand trees altogether, how many trees were neither of Khair nor of Behda? Forest department ने twenty-three thousand seventy-eight trees खैर के लगाए, nineteen thousand four hundred seventy-six trees Behda के लगाए और टोटल ट्रीज लगाए हैं फिफ्टी थाउजेंड। टोटल ट्रीज उन्होंने लगाए फिफ्टी थाउजेंड, उसमें से कुछ है खैर के, कुछ है बेहड़ा के और और भी बाकी बहुत सारे ट्रीज उन्होंने प्लांट किए हैं। तो हमको दूसरे सारे ट्रीज कितने प्लांट किए हैं ये फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम लिख लेंगे कौन कौन से ट्रीज का नंबर हमको दिया है। ओके, तो ये हमने लिख लिया है टोटल ट्रीज कितने प्लांट किए fifty thousand. Number of khair trees, khair trees कितने हैं twenty three thousand seventy eight. Number of Behda trees है nineteen thousand four hundred and seventy six. Total trees fifty thousand है और उनमें से ये जो अगर हम दोनों को माइनस कर दे तो हमको बचे हुए जो दूसरे ट्रीज है वो कितने प्लांट किए ये हमको पता चलेगा। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, खैर ट्री और बेहड़ा ट्रीज ये दोनों को ऐड करना है और उनका जो एडिशन का आंसर आएगा वो क्या रहेगा, खैर और बेहड़ा ट्रीज की टोटल रहेगी, राइट। तो उनको अगर हम फिफ्टी थाउजेंड में से माइनस कर दे तो बचे हुए जो दूसरे प्लांट्स है वो कितने प्लांट किए, कितने झाड़ लगाए बचे हुए, वो हमको पता चल जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, खैर ट्री और बेहड़ा ट्री को ऐड कर देंगे। ओके, तो ये खैर ट्री और बेहड़ा ट्री को हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। तो ये कितना आएगा, एट प्लस सिक्स, ये आता है फोर्टीन, फोर नीचे लिखेंगे, वन कैरी करेंगे, seven plus seven fourteen plus one fifteen, five नीचे लिखेंगे, वन कैरी करेंगे, फोर प्लस वन ये आता है फाइव, नाइन प्लस थ्री आता है ट्वेल्व, टू नीचे one carry, two plus one three plus one four. तो ये दोनों ट्रीज मिलाकर कितने हुए, forty two thousand five hundred and fifty four. लेकिन टोटल ट्रीज लगाए हैं फिफ्टी थाउजेंड। तो अगर फिफ्टी थाउजेंड में से हम ये दोनों ट्रीज की जो टोटल है उनको अगर माइनस कर दे तो हमको बचे हुए ट्रीज कितने हैं, खैर और बहड़ा छोड़ के दूसरे ट्रीज कितने लगाए वो हमको पता चल जाएगा। तो ये टोटल ऑफ क्या है, total of Khair and Behra. Okay, तो अब हम क्या करेंगे, total trees minus total of Khair and Behra, forty two thousand five hundred and fifty four, इनका subtraction कर देंगे। अब जीरो में से फोर माइनस नहीं होगा तो इसको क्या करेंगे, टेन कर देंगे। तो ये हो जाएगा, ये टेन हो जाएगा पहले, तो ये हो जाएगा नाइन, फिर ये भी हो जाएगा नाइन, ये भी हो जाएगा नाइन और ये हो जाएगा फोर, राइट। सब हम ये शुरू में ही हमको करना पड़ेगा क्योंकि देखिए यहाँ जीरो है तो जीरो को हमको टेन करना जरूरी है नाइन करने के लिए, वन माइनस करने के लिए। तो ये नाइन, फिर यहाँ से हमने यहाँ वन बोरो किया है तो ये भी नाइन हो जाएगा, यहाँ से वन इधर बोरो किया है तो ये भी नाइन हो जाएगा, और यहाँ से वन इधर बोरो किया है तो ये फोर हो जाएगा। ओके, तो अब हम subtract करेंगे। टेन माइनस फोर आता है सिक्स, नाइन माइनस फाइव आता है फोर, नाइन माइनस फाइव आता है फोर, नाइन माइनस टू आता है सेवन और फोर माइनस फोर आता है जीरो। तो बचे हुए जो पेड़ है वो कितने लगाए, seven thousand four hundred and forty six. तो हम आंसर लिखेंगे seven thousand four hundred and forty six trees were Seven thousand four hundred and forty six trees were neither of Khair nor of Behda. Seven thousand four hundred and forty six trees ये खैर के भी नहीं है और बेहदा के भी नहीं है, वो दूसरे ही अलग ट्रीज लगाए हैं। Okay, now next, a city has a population of thirty seven lakh four thousand nine hundred and twenty six. If this includes eleven lakh twenty four thousand and sixty nine men and ten lakh ninety six thousand four hundred and seventy eight women, what is the number of children in the city? एक सिटी की पॉपुलेशन है thirty seven lakh four thousand nine hundred and twenty six, जिसमें eleven lakh twenty four thousand sixty nine men है और ten lakh ninety six thousand four hundred and seventy eight इतनी वुमेन है। तो नंबर ऑफ चिल्ड्रन कितने हैं उस सिटी में, ये हमको फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम डिस्क्रिप्शन लिख लेंगे बोर्ड पर, उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। हमको क्या दिया है, एक सिटी की पॉपुलेशन है ये, नंबर ऑफ मेन है इतने, नंबर ऑफ वुमेन है इतने और नंबर ऑफ चिल्ड्रन हमको फाइंड आउट करना है। तो टोटल पॉपुलेशन हमको पता है, नंबर ऑफ मेन और वुमेन को जब हम ऐड करके टोटल पॉपुलेशन में से अगर subtract कर देंगे तो हमको नंबर ऑफ चिल्ड्रन का पता चल जाएगा। तो सबसे पहले हम नंबर ऑफ मेन और नंबर ऑफ वुमेन को ऐड कर देंगे। तो हम लिखते हैं टोटल मेन एंड वुमेन कितने हैं ये जानने के लिए इनको ऐड कर देंगे। Plus nine plus eight seventeen, carry one, seven plus six plus one ये आता है fourteen, carry one, four plus one five, six plus four ten, zero नीचे लिखेंगे वन कैरी करेंगे, nine plus one ten plus two twelve, two नीचे लिखेंगे वन कैरी करेंगे, one plus one two, one plus one two. तो मेन और वीमेन का टोटल कितना है, twenty two lakh twenty thousand five hundred and forty seven. अगर हम ये टोटल जो पॉपुलेशन है उसमें से इस नंबर को मेन एंड वुमेन के नंबर को subtract कर देंगे, माइनस कर देंगे, तो हमको नंबर ऑफ चिल्ड्रन कितने हैं ये पता चल जाएगा। ओके, तो लिखते हैं हम total population कितनी है? Thirty seven lakh four thousand nine hundred and twenty six minus, उसमें से क्या subtract करेंगे? Total of men and women, men plus women, वो कितना है? Twenty two lakh twenty thousand five hundred and forty seven. तो ये अगर subtract करेंगे तो हमको क्या पता चलेगा? Number of children. Okay, now six ये सेवन से छोटा है इसलिए इसको सिक्सटीन कर देंगे और इसको वन कर देंगे। सिक्सटीन माइनस सेवन करेंगे तो क्या आएगा? ये आता है नाइन। अब वन ये फोर से छोटा है तो इसको इलेवन करेंगे, इसको एट करेंगे। इलेवन माइनस फोर करेंगे तो आता है सेवन, एट माइनस फाइव करेंगे तो आता है three, four minus zero four, zero minus two नहीं होता है इसलिए इसको टेन करेंगे और इसको सिक्स करेंगे। टेन माइनस टू आता है एट, सिक्स माइनस टू आता है four and three minus two आता है वन। तो नंबर ऑफ चिल्ड्रन कितने हैं? Fourteen lakh eighty four thousand three hundred and seventy nine. तो हम आंसर लिखते हैं number of children is equal to fourteen lakh eighty four thousand three hundred and seventy nine. Okay, so this is our answer. Now next, the management of a certain factory had twenty-five lakh forty thousand six hundred rupees in the labor welfare fund. From this fund, twelve lakh thirty-seven thousand eight hundred sixty-five rupees were used for medical expenses. eight lakh forty-two thousand three hundred seventeen rupees were spent on the education of workers' children and the remaining was put aside for a canteen. How much money was put aside for the canteen? एक फैक्ट्री की जो मैनेजमेंट है तो उन्होंने twenty five lakh forty thousand six hundred rupees labour welfare fund में जमा कर कर रखे हैं। तो इस फंड से मेडिकल एक्सपेंसेस के लिए उन्होंने twelve lakh thirty seven thousand eight hundred and sixty five rupees use किए। Eight lakh forty two thousand three hundred and seventeen rupees workers के बच्चों के एजुकेशन के लिए यूज़ किए और जो बचे हुए रुपीस थे वो कैंटीन के लिए उन्होंने निकाल कर रखे। तो कैंटीन के लिए उन्होंने कितने रुपए निकाल के रखे ये हमको बताना है। तो डिस्क्रिप्शन लिख लेंगे, उसके बाद सॉल्व करेंगे। मैं आपको बताती हूँ कैसे करना है।
ये हमने डिस्क्रिप्शन लिख दिया है। Total amount in labour welfare fund वो कितनी है, twenty five lakh four forty thousand six hundred. उसमें से मेडिकल एक्सपेंसेस और वर्कर्स चिल्ड्रन के एजुकेशन के लिए जो एक्सपेंसेस है वो यहाँ पर लिखे हैं। और जो बचेगा ये ट्वेंटी फाइव लाख में से ये दोनों खर्चे होने के बाद जो बचेगा वो किसके लिए रखा है, कैंटीन के लिए रखा है। ओके, तो जो इन दोनों खर्चों के बाद जो बचेगा, राइट, ये मेरे वर्ड्स की तरफ ध्यान दीजिए, ये दोनों खर्चे होने के बाद जो बचेगा वो उन्होंने कैंटीन के लिए बाजू में रखा है। तो पहले तो ये दोनों खर्चे कितने हैं ये निकालेंगे, मतलब उनको ऐड कर देंगे। फिर जो बचेगा वो निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो टोटल अमाउंट है उसमें से ये टोटल खर्चा सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो हमको कितना बच रहा है कैंटीन के लिए ये पता चल जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड कर देंगे। ओके, मेडिकल एक्सपेंसेस के लिए है twelve lakh thirty seven thousand eight hundred and sixty five plus children's education के ये कितने हैं, eight lakh forty two thousand three hundred and seventeen. तो इनको हम ऐड कर देंगे तो टोटल कितना होगा ये पता चल जाएगा हमको, टोटल एक्सपेंसेस। तो इनको ऐड करेंगे, five plus seven twelve, carry one, six plus one seven plus one eight, eight plus three eleven, one नीचे लिखेंगे वन कैरी करेंगे, seven plus one eight plus two ten, zero नीचे लिखेंगे वन कैरी करेंगे, four plus four eight, eight plus two ten, zero नीचे one carry, one plus one two. तो टोटल खर्चा हुआ twenty lakh eighty thousand one hundred and eighty two. तो ये जो खर्चा हुआ ये अगर हम टोटल फंड्स में से माइनस कर दे तो हमको पता चल जाएगा कि कैंटीन के लिए कितने बचते हैं। ओके, वेलफेयर फंड की टोटल अमाउंट कितनी है, twenty five lakh forty thousand six hundred. तो उसमें से हम क्या माइनस करेंगे, टोटल एक्सपेंसेस माइनस कर देंगे।
Twenty lakh eighty thousand one hundred and eighty two. तो ये अगर माइनस करेंगे तो हमको कैंटीन के लिए कितने पैसे बचते हैं ये पता चल जाएगा। तो subtract करते हैं, ये टेन हो जाएगा तो इस टेन ये हो जाएगा नाइन, ओके, और ये हो जाएगा फाइव। टेन में से टू माइनस करेंगे तो आता है एट, नाइन में से एट माइनस करेंगे तो आता है one, five minus one four, zero minus zero zero, ये फोर का हो जाएगा फोर्टीन और फाइव का हो जाएगा फोर, राइट। फोर्टीन में से एट माइनस करेंगे तो कितना आता है सिक्स, फोर में से जीरो माइनस करेंगे तो फोर और टू माइनस टू जीरो। तो कैंटीन के लिए कितने बचते हैं four lakh sixty thousand four hundred and eighteen. Okay, तो आंसर लिखेंगे rupees four lakh sixty thousand four hundred and eighteen were put aside for the canteen. So this is our answer. Now next example. For a three-day cricket match, thirteen thousand six hundred and eight tickets were sold on the first day and eight thousand nine hundred fifty-five on the second day. If altogether thirty-six thousand five hundred sixty-three tickets were sold in three days, how many were sold on the third day? एक क्रिकेट मैच के टिकट्स सेल करने थे। पहले दिन thirteen thousand six hundred eight tickets sale हुए, second day eight thousand nine hundred fifty five tickets sale हुए। तीन दिन का टोटल सेल हुआ thirty six thousand five hundred sixty three tickets.
तो ये तीन दिन का जो सेल था वो दिया है। तो पहले दो दिन का सेल हमको पता है और तीसरे दिन का सेल हमको निकालना है। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, पहले दो दिन का जो सेल है उनको ऐड कर देंगे और टोटल सेल जो हुआ है उसमें से वो पहले दो दिन का सेल माइनस कर देंगे, तो हमको थर्ड डे कितना सेल हुआ है ये पता चल जाएगा। ओके, तो आइए करते हैं। तो यहाँ देखिए टोटल टिकट सोल्ड हुए thirty six thousand five hundred and sixty three. First day का सेल कितना है thirteen thousand six hundred and eight, second day का सेल है eight thousand nine hundred and fifty five और थर्ड डे का सेल कितना है ये हमको फाइंड आउट करना है। तो हम क्या करेंगे, ये दोनों जो
सेल है फर्स्ट डे का और सेकेंड डे का, उनको अगर हम ऐड कर देंगे तो हमको पहले दो दिन में कितना सेल हुआ ये पता चल जाएगा। और जो टोटल सेल हुआ है उसमें से ये दोनों दिन का सेल अगर हम निकाल देंगे, माइनस कर देंगे, तो तीसरे दिन कितना सेल हुआ ये हमको पता चल जाएगा, राइट। तो हम क्या करेंगे, पहले ये दोनों को ऐड कर देंगे। Sale of tickets on first day, इनको ऐड कर देंगे। Thirteen thousand six hundred and eight plus eight thousand nine hundred and fifty five. Eight plus five ये आता है thirteen, carry one, five plus one six, nine plus six ये आता है fifteen, carry one, eight plus three plus one ये आता है ट्वेल्व, कैरी वन, ये आता है वन प्लस वन टू। तो दो दिन का सेल कितना है, twenty two thousand five hundred and sixty three tickets. Okay, तो ये जो दो दिन का सेल है वो हम टोटल सेल में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमको तीसरे दिन का जो सेल है वो पता चल जाएगा। तो टोटल सेल ये कितना है, thirty six thousand five hundred sixty three. इसमें से हम सेल ऑफ टू डेज ये सब्ट्रैक्ट कर देंगे, वो कितना है, twenty two thousand five hundred and sixty three. तो थ्री माइनस थ्री ये आता है जीरो, सिक्स माइनस सिक्स आता है जीरो, फाइव माइनस फाइव आता है जीरो, सिक्स माइनस टू आता है फोर एंड थ्री माइनस टू आता है वन। तो थर्ड डे, तीसरे दिन कितने टिकट सेल हुए, फोर्टीन थाउजेंड टिकट सेल हुए। ओके, तो हम आंसर लिखेंगे। तो हम आंसर क्या लिखेंगे, on the third day fourteen thousand tickets were sold. Okay, तो ये था हमारा problem set thirteen. I hope ये प्रॉब्लम सेट आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you for watching.